हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे measles यानी कि खसरे की जो बीमारी होती है उसके कारण क्या होते हैं, लक्षण क्या होते हैं और उसमें दिया जाने वाला ट्रीटमेंट क्या होता है। तो फ्रेंड्स ये सभी जानकारी आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, तो वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखें जिससे आपको इस खसरे के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इस measles के बारे में यानी कि खसरे के बारे में। दोस्तों ये जो खसरे की समस्या होती है एक वायरल इन्फेक्शन के कारण होती है, जो कि स्नीजिंग, कफिंग के दौरान ड्रॉपलेट इन्फेक्शन द्वारा डायरेक्ट कांटेक्ट से फैलती है। यानी कि अगर कोई बच्चा है जिसको खसरे की समस्या है तो अगर कोई दूसरा बच्चा उसके संपर्क में आता है तो उसको भी ये समस्या हो सकती है। तो फ्रेंड्स इसमें क्या होता है कि दाने से आप देख सकते हैं ये दिखने लगते हैं और ये जो measles है वो बचपन की बीमारी है, ये छोटे बच्चों में ही होती है जो कि सीरियस भी हो सकती है और ये एक प्रकार का वायरस होता है। तो इसके लक्षण लगभग 10 दिन बाद दिखाई देते हैं। फ्रेंड्स इसकी अगर हम साइन एंड सिम्टम्स की बात करें तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि बच्चे को कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी की समस्या हो जाती है, उसको बहुत ज़्यादा खांसी होती है, बुखार होता है, फटीग यानी कि थकावट सी होती है तथा डायरिया की समस्या हो जाती है, नेजल्स कंजेक्शन यानी कि जो उसके नेजल्स होते हैं, नाक होती है वो बंद हो जाती है तथा फोटोफोबिया यानी कि प्रकाश जो रोशनी होती है उसमें जाने से बच्चा डरने लगता है और ब्रोंकाइटिस की समस्या हो जाती है, उसको स्नीजिंग यानी कि बहुत छींकें आती हैं, उसको कफिंग, उसके बलगम होता है। Then इसके अलावा कॉप्लिक स्पॉट्स, ये आप देख सकते हैं छोटे छोटे दाने शरीर पर दिखने लगते हैं। फ्रेंड्स उसके अलावा क्या होता है कि मुंह में म्यूकस जो होता है वो मेम्ब्रेन पर मोलर टीथ और वाइट बाउंड होते हैं, घाव हो जाते हैं जो दाने देखने के साथ खत्म हो जाते हैं। और उसमें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा हाई फीवर होता है जो पहले दिन 100 से 103 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, फिर तीसरे दिन हल्का हो जाता है तथा चौथे दिन ये पुनः दोबारा फीवर आने लगता है। तो ये जो साइन एंड सिम्टम्स होते हैं वो खसरे में देखने को मिलते हैं। Then इसके अलावा दोस्तों जो ट्रीटमेंट होता है खसरे का, उसमें क्या होता है कि सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बेड रेस्ट। बच्चे को जिसको भी खसरे की समस्या हो उसको पूरी तरह से बेड रेस्ट देना चाहिए, उसको किसी भी बच्चे से मिलने नहीं देना चाहिए, उसको आइसोलेट एकांत जगह में रखना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों मेंटेन ओरल हाइजीन यानी कि मुंह की साफ सफाई का ध्यान रखें। Then अगर बच्चे को जो फीवर आ रहा है उसमें आप एक सिरप आती है डोलो जिसके अंदर पैरासीटामोल होता है, वो एक एक चम्मच सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं उसको बुखार रोकने तक। उसके अलावा एक सिरप आती है एम्ब्रोडेल डी, जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन होता है, क्लोरोफेनरामिन जिसको हम सीपीएम बोलते हैं वो होता है। इसकी भी एक एक चम्मच सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। और दोस्तों एंटीबायोटिक के तौर पर आपको एक सिरप आता है ऑगमेंटिन, जिसके अंदर amoxicillin with potassium clavulanic acid होता है। इसको भी सुबह दोपहर शाम एक एक चम्मच दिया जाना चाहिए। देन इसके अलावा दोस्तों क्या होता है कि खसरे की जो समस्या होती है उसमें कानों में भी इन्फेक्शन हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में आपको एक जेंटामाइसिन ड्रॉप आती है, ये दो दो ड्रॉप दिन में तीन बार यानी कि सुबह दोपहर शाम बच्चे की कान में डाल देना चाहिए। उसके साथ साथ आपको क्या करना है कि बच्चा जो भी है उसको प्रोटीन रिच डाइट देनी है, यानी कि उसको लिक्विड डाइट देनी है, जैसे कि दाल आप दे सकते हैं। इस तरह से कोई भी ठोस खाना नहीं देना है, ओनली लिक्विड डाइट ज़्यादा देनी है। उसके साथ साथ उसकी जो कमजोरी वीकनेस वगैरह रहती है तो उसमें आपको एक सिरप आती है विडालिन, जो कि मल्टीविटामिन है, उसकी भी एक एक चम्मच सुबह शाम देनी है। तो फ्रेंड्स ये सारा ट्रीटमेंट है जो आपको बच्चे को देना है। इसके साथ साथ आप क्या कर सकते हैं कि जो बच्चा होता है, अगर कोई बच्चा सिक्स मंथ का है तो उसको वैक्सीनेशन के द्वारा प्रिवेंशन किया जा सकता है। बच्चा जो छः महीने का है तो उसको एमएमआर का वैक्सीन होता है वो ज़रूर लगाया जाना चाहिए। तो ये कुछ ट्रीटमेंट है जो कि खसरे की समस्या में दिया जाता है। फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं ये सारी मेडिसिन्स हैं, ये आप बच्चे को दे सकते हैं जो भी हमने आपको बताई है उसके अकॉर्डिंग। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये पूरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और ऐसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।